दोस्तों यार जैसा आप सभी जानते हैं कि जितनी भी यहाँ पर प्राइवेट telecom company है ना, जैसे कि यहाँ पर Jio हो गया, vodafone idea हो गया या फिर यहाँ पर Airtel हो गया, कि भाई यहाँ पर ना सभी ने अपने जो है रिचार्ज प्लान बहुत ज्यादा महंगे कर दिए हैं। अब ना बहुत सारे यूजर जो हैं वो यहाँ पर अपने सिम कार्ड को पोर्ट कर रहे हैं और जा रहे हैं बीएसएनएल के ऊपर। यानी कि दोस्तों अगर आप भी अपने सिम कार्ड को पोर्ट करना चाहते हैं बीएसएनएल में तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। अदरवाइज गाइज अगर आप गलती कर देते हैं तो बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। और सबसे कमाल की बात दोस्तों ये है कि जिस तरीके से यहां पर देखिएगा, ये मेरे पास 4G mobile phone है, तो यहां पर मैं वो भी बताऊंगा कि आपको कैसे अपना बीएसएनएल का नेटवर्क चेक करना है कि क्या आपके फोन पर 4G चलेगा या नहीं चलेगा, आपके एरिया में अभी 4G है या नहीं है। इसके अलावा दोस्तों बहुत सारे लोग इंडिया में आज भी ऐसे हैं जो अपना कीपैड मोबाइल फोन चलाते हैं, जैसे कि मेरी मम्मी भी गांव में आज भी कीपैड मोबाइल फोन चलाते हैं और ज्यादातर जो पुराने लोग हैं वो भाई आज भी ना कीपैड मोबाइल फोन चलाते हैं। तो भाई इनके लिए तो ये बहुत ही कमाल का प्लान होने वाला है। और साथ ही साथ में गाइज मैं आपको बताऊंगा कि यहां पर देखिएगा मेरे पास भाई आ चुका है लेटेस्ट यहां पर बीएसएनएल के सभी रिचार्ज प्लान जो कि अभी हाल ही में अपडेट हुए हैं और बहुत ही कम प्राइस है इनका। तो सारी बातें आप इस वीडियो में जानेंगे, इसलिए वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिएगा। और गाइज कमेंट करके आप जरूर बताना कि आप कौन सी कंपनी का भी सिम कार्ड यूज कर रहे हैं और आप फ्यूचर में अपने सिम कार्ड को कौन सी कंपनी में पोर्ट करने वाले हैं। तो चलिए गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं यहां पर बीएसएनएल का जो रिचार्ज प्लान है इसके बारे में। तो जब भी आप अपने सिम कार्ड को पोर्ट करते हैं बीएसएनएल में, तो गाइस यहां पर आपको एक 4G या 5G supported जो है सिम कार्ड दिया जाता है, जो कि एकदम फ्री होता है, कोई भी आपसे यहां पर एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लिए जाते हैं। और सबसे कमाल की बात यह है कि फिलहाल जो ये ऑफर है वो गाइस यहां पर 30 नौ सन 2024 तक ये जो है ऑफर है। हालांकि हो सकता है फ्यूचर में कंपनी जो है इस ऑफर को आगे भी लेके जाए। तो गाइस फिलहाल तो यहां पर ये ऑफर है। और गाइस जब भी आप अपने सिम कार्ड को यहां पर पोर्ट करते हैं ना बीएसएनएल में, तो यहां पर आपको बेसिकली दो एफआरसी प्लान नजर आते हैं। एफआरसी का फुल फॉर्म होता है फर्स्ट रिचार्ज कूपन प्लान। जैसे कि आप जो है किसी अदर कंपनी से बीएसएनएल में पोर्ट करते हैं तो आपको दो जो यहां पर रिचार्ज प्लान नजर आते हैं। सबसे पहला जो यहां पर रिचार्ज प्लान है वो है गाइस एक सौ आठ रुपए का, और यहां पर आपको 28 दिन की वैलिडिटी मिलती है और यहां पर आपको जो है एक जीबी पर डे के हिसाब से मिलता है, और यानी कि 28 दिन के लिए 28 जीबी आपको डेटा मिलता है और 500 आपको एसएमएस मिल जाते हैं। इसके अलावा आपको अनलिमिटेड जो है कॉलिंग मिल जाती है, जो कि बहुत ही कमाल की बात है।
इसके अलावा यहाँ पर जो दूसरा प्लान है वो है टू फोर्टी नाइन रुपीज़ का और उसकी वैलिडिटी है 45 डेज, यानी कि डेढ़ महीने की इसकी वैलिडिटी है। और इसका यहाँ पर आपको मिलता है दो जीबी पर डे के हिसाब से। और गाइज यहाँ पर जो है सौ एसएमएस आपको पर डे मिलते हैं। इसके अलावा आपको अनलिमिटेड जो है यहाँ पर कॉलिंग देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत ही कमाल की बात है। इसके अलावा गाइज यहाँ पर अदर भी इनके बहुत सारे रिचार्ज प्लान हैं जो कि बहुत ही कमाल और सस्ते प्लान्स हैं, जो कि आपके बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं। और गाइज मैं पर्सनली खुद भी यहां पर जो है बीएसएनएल में अपने सिम कार्ड को पोर्ट करने वाला हूं, आपको लाइव यहां पर दिखाऊंगा। इसके अलावा दोस्तों बीएसएनएल के बहुत सारे रिचार्ज प्लान्स हैं जो कि नए प्लान्स हैं। और सबसे कमाल की बात है कि अदर कंपनी से बहुत ज्यादा कम प्राइस में यहां पर प्लान आपको मिलेंगे। और गाइज मैं आपको बता दूं कि यहां पर जो है बहुत सारे जो प्लान है इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप बाद में जो है लिंक पर क्लिक करके सारे प्लान चेक कर लेना, ठीक है। आप बात करते हैं कि अगर आप जो है फोर जी मोबाइल फोन चलाते हैं तो आपको कैसे चेक करना है कि आपका जो एरिया है, आपके एरिया में थ्री जी फोर जी यहां पर जो है बीएसएनएल का नेटवर्क अच्छा है या नहीं है। तो चलिए उसको आपको कैसे चेक करना है कि आपके एरिया में यहां पर प्रॉपर जो है नेटवर्क आ भी रहे हैं बीएसएनएल के या नहीं आ रहे हैं। बिकॉज अगर आपने पोर्ट कर लिया है तो बाद में भाई आपको प्रॉब्लम भी हो सकती है कि भाई आपका जो नेट ही नहीं चलेगा तो आपका कोई फायदा ही नहीं रहेगा, है ना। तो आपको चेक करना बहुत जरूरी है कि आपके एरिया में क्या बीएसएनएल का नेटवर्क जो है बहुत ही स्ट्रांग है या कहीं वीक तो नहीं है, बाद में कहीं पोर्ट करने के बाद आपको पछताना पड़ रहा है। तो आपको नेटवर्क चेक करने के लिए सबसे पहले अपने फोन पर आप क्रोम ब्राउजर ओपन करेंगे। अब आप यहां पर सर्च करेंगे बीएसएनएल नेटवर्क चेक। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अभी मैं आपको अपने कंप्यूटर पर दिखा रहा हूं ताकि आपको इजीली और आसानी से समझ में आ जाए। आप अपने मोबाइल फोन पर इसको आसानी से इसी तरीके से चेक कर लेंगे। और जो पहली वेबसाइट आपको दिख रही है ना, W W W dot N P E R F dot com, आपको इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर लेना है। तो चलिए हमने यहाँ पर क्लिक कर लिया है। अब गाइज यहाँ पर आप देखिएगा ये जो वेबसाइट है ना, ये सभी कंपनी के नेटवर्क आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले कंट्री हमारा ऑटोमेटिकली आ जाएगा इंडिया। और यहाँ पर अभी हमें जो है कैरियर सेलेक्ट करना है। कैरियर का मतलब होता है कि जिस भी कंपनी का आप जो है सिम कार्ड चेक करना चाहते हैं कि भाई उस कंपनी के नेटवर्क कैसे हैं आपकी एरिया में, आप उसको सेलेक्ट कर लेना। तो अभी हमने बात करी है बीएसएनएल मोबाइल की, तो अभी हमने यहाँ पर बीएसएनएल को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे एक सर्च का आइकन नजर आ रहा है, तो आपको इस बॉक्स पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपने एरिया का नाम सर्च करना है, चाहे तो आप अपने एरिया का पिन कोड number भी एंटर कर सकते हैं। जैसे अभी हम जो है सर्च करते हैं देहरादून, और देहरादून हमारा उत्तराखंड में है, तो हमने सेलेक्ट कर लेना है देहरादून। और अभी देखिएगा गाइस यहाँ पर इस तरीके से आपका लोकेशन ऑटोमेटिकली यहाँ पर ले लेगा। तो अभी मैं थोड़ा सा नीचे आता हूँ और यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा मैं आसान भाषा में समझा सकूं और आप आसानी से समझ भी पाओ, ठीक है।
तो अभी आप देखेंगे यहाँ पर ये देहरादून का एरिया है और यहाँ पर इस तरीके से आपको बहुत सारे जो है डॉट नजर आ रहे होंगे। अब आपको एक बात समझनी है, इसके नीचे आपको अलग-अलग कलर में जो है सिंबल दिए गए हैं। इसका मतलब ये होता है, जैसे यहाँ पर अभी जो है क्रॉस दे रखा है और ब्लैक है, इसका साइन है, इसका मतलब ये हुआ कि जो ये एरिया है ना, ये वाला एरिया है, ये वाला एरिया है, या ये वाला एरिया है जहाँ पर ब्लैक डॉट आपको नजर आ रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि या तो यहाँ पर बीएसएनएल के नेटवर्क जो है बहुत ही वीक है, कमजोर है, या फिर यहाँ पर जो है इस एरिया में टावर कम आते हैं बीएसएनएल के, ठीक है। और इसके अलावा अगर 2G की बात करें तो 2G का यहाँ पर सिंबल जो है कलर है वो है ब्लू, यानी कि यहाँ पे और यहाँ पे ब्लू डॉट आपको नजर आ रहे हैं सारे के सारे। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर 2G चल जाता है। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर ग्रीन वाले सिंबल की, तो ग्रीन यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर आपको नजर आ रहे हैं सारा ग्रीन है। इसका मतलब ये हुआ कि इस एरिया में 3G चलता है। और इसके अलावा यहाँ पर जो है ये वाला जो कलर है, इसका मतलब ये हुआ कि फिलहाल यहाँ पर जो है इस एरिया में 4G अवेलेबल है। तो आप इस तरीके से अपना एरिया का नेटवर्क चेक कर लेना। और 4G का मतलब 4G प्लस का मतलब होता है वोल्टी, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अगर 4G प्लस आपका चल रहा होगा आपके एरिया में तो यहाँ पर रेड साइन आ जाएगा, रेड आप चेक कर लेना। इसके अलावा अभी फिलहाल 5G तो यहाँ पर बीएसएनएल में आया नहीं है, तो अभी 5G इसलिए नहीं दिखा रहा है। तो सबसे पहले आप चेक कर लेंगे अपने एरिया में कि आपके एरिया में अभी यहाँ पर बीएसएनएल का जो नेटवर्क है वो कितना स्ट्रांग है, कितना मजबूत है। अब दोस्तों बात करते हैं आपके फायदे की बात। आप देखिएगा यहाँ पर अगर आपके घर में या आप यूज कर रहे हैं इस तरीके से कीपैड वाला मोबाइल फोन, जो कि बिल्कुल सिंपल मोबाइल फोन होता है, तो गाइज इसमें ना बिल्कुल हम कॉलिंग का यूज करते हैं, इंटरनेट का तो हम यूज ही नहीं करते हैं। तो आप चेक कर लेना, अगर आपके एरिया में बीएसएनएल के नॉर्मल टावर भी आ रहे हैं तो भी आप अपने सिम कार्ड को जरूर पोर्ट करना, बिकॉज भाई जब हम इसमें इंटरनेट ही नहीं चलाएंगे तो अभी हमें कॉलिंग ही करनी है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि भाई गांव के एरिया में या फिर शहरों में आपको आसानी से जो है बीएसएनएल के नेटवर्क मिल जाते हैं इस वाले फोन के लिए। यानी कि जब आपको इंटरनेट ही नहीं चलाना है, आपको कॉलिंग ही करनी है, तो भाई इसके लिए तो मैं आपको हमेशा रिकमेंडेड करूंगा कि आप ना अपने सिम कार्ड को बीएसएनएल में जरूर पोर्ट करना अगर आप कीपैड वाला मोबाइल फोन चला रहे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इसके अलावा 3G या 4G की। अगर आप जो है इस तरीके से स्मार्टफोन का यूज कर रहे हैं और तो आप पहले चेक करना कि आपके एरिया में जो है बीएसएनएल का नेटवर्क कैसा है। हालांकि दोस्तों यहाँ पर जो है इस साल के एंड तक यहाँ पर जो है सारे पूरे देश में जो है यहाँ पर 4G जो है कंप्लीट हो जाएगा, टावर पूरे लग जाएंगे और अगले साल यानी कि 2025 में यहाँ पर इनका 5G भी चालू हो जाएगा। तो गाइज मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जो है हो सके तो अगर आपको लगता है कि भाई आपके एरिया में यहां पर नेटवर्क ठीक है, आपका काम चल जाएगा, तो आप पोर्ट जरूर करवाइएगा। इसके अलावा अगर आप दो सिम कार्ड का यूज करते हैं तो गाइज आप प्राइमरी सिम अगर रखना चाहते हैं Jio का, vodafone idea का या फिर आप जो है Airtel का, तो आप रख लेना। लेकिन सेकेंडरी सिम जो है, जो हम दूसरा सिम हम रखते हैं ना, कई बार क्या होता है कि कई लोग दो सिम यूज करते हैं, तो दूसरे सिम कार्ड को आप जरूर पोर्ट करना बीएसएनएल में, बिकॉज दूसरे सिम कार्ड में हम कभी कभी रिचार्ज करते हैं दो तीन महीने में एक बार। तो गाइज आप जो उस सेकेंडरी सिम को पोर्ट करा सकते हैं, ठीक है। तो बाकी जैसे मैंने आपको समझाया था रिकमेंड कैसे करना है आपको यहाँ पर जो है अपने एरिया का नेटवर्क चेक, तो आप उसी तरीके से कर लेना। चलिए अब बात करते हैं कि आपको अपने सिम कार्ड को ना पोर्ट कैसे करना है। एक बात मैं आपको और बता दूं कि यहां पर ना पोर्ट करने का तरीका सेम है। आप किसी भी कंपनी का number यूज कर रहे हो, Jio का, vodafone idea का या Airtel का, तो अपने number को बीएसएनएल में पोर्ट करना बहुत ही आसान है और सभी कंपनी का सेम process फॉलो होता है, जो कि process मैं आपको अभी बताने वाला हूं। तो दोस्तों सिम कार्ड को पोर्ट करने के लिए आपको सिंपली जो है अपने mobile number से जो है एक एसएमएस करना है 1900, यानी कि 1900 पर आपको एक एसएमएस करना है। अब आपको यहां पर एक एसएमएस लिखना है कैपिटल लेटर में, यानी कि इंग्लिश के बड़े अक्षरों में PORT port और स्पेस देना है और आपका जो भी mobile number आपका है तो आपको अपना mobile number यहां पर एंटर कर लेना है। और याद रखिएगा आपको उसी number से यहां पर एसएमएस करना है जो number आप यहां पर एंटर करेंगे। और याद रखिएगा साथ साथ में कि आपके मोबाइल फोन में जो है फ्री वाला रिचार्ज होना बहुत जरूरी है, जो मंथली प्लान होता है, तभी आपका एसएमएस सेंड होगा। और एक बात मैं आपको और बता दूं कि आप जिस भी कंपनी का अभी सिम कार्ड यूज कर रहे हैं ना, चाहे vodafone हो, idea हो या फिर यहां पर Airtel हो, Jio हो, तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि भाई आपका जो रिचार्ज प्लान है ना, जब आपका खत्म होने वाला हो तो आपको दो से तीन दिन पहले यहां पर जो है पोर्ट का एसएमएस सेंड करना है, बिकॉज अगर आप पहले करोगे तो आपका जो रिचार्ज है ना वो बेकार चला जाएगा, वो आपका रिचार्ज ट्रांसफर नहीं होता है। इस बात का आपको खासकर ध्यान रखना है। तो जैसे अभी हमारा जो है तीन दिन बाद रिचार्ज खत्म हो जाएगा, तो अभी हम आज जो है पोर्ट का एसएमएस सेंड कर रहे हैं, तो हमने यहाँ पर लिख दिया है। अब मैं कर लेता हूँ यहाँ पर सेंड। जैसे ही मैंने सेंड किया, थोड़ा सा आप वेट करेंगे और यहां पर आपको जो है एक एसएमएस आ जाएगा। तो यहां पर चलिए हम थोड़ा सा वेट करते हैं। तो फाइनली दोस्तों एक मिनट वेट करने के बाद यहां पर जो है 1901 की तरफ से हमें रिप्लाई में एसएमएस वापस आ चुका है। हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको एक यूपीसी कोड मिला है आपके mobile number के अगेंस्ट, और इस यूपीसी कोड का वैलिडिटी यहां पर कब तक रहेगा, यहां पर आपको एक डेट नजर आएगा। और गाइज यहां पर याद रखना है आपको जो यूपीसी कोड आपको नजर आता है ना, मिलता है, तो अब आपको करना है कि जो भी यहां पर बीएसएनएल का नियर बाय ऑफिस है वहां पर भी आप जा सकते हैं। चाहे तो आप किसी भी दुकान पे जहां पर बीएसएनएल के सिम कार्ड बिकते हो, जो रिटेलर होते हैं वहां पर आप जाएंगे अपना आधार कार्ड लेके, तो वहां पर आपको जो है इस यूपीसी कोड को बताना होगा, आपका आधार कार्ड वहां पर लगेगा, साथ में आपकी एक फोटो खींची जाएगी और आपका जो है सिम कार्ड आसानी से जो है इस यूपीसी कोड के थ्रू जो है इजीली पोर्ट हो जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको ना सिम कार्ड को पोर्ट करने का एक सबसे बड़ा फायदा बताता हूं कि जब भी आप अपने सिम कार्ड को पोर्ट करते हैं ना, तो भाई आपका सिम कार्ड ना किसी के भी नाम पे आपने पहले लिया हो, लेकिन गाइस जब आप पोर्ट की रिक्वेस्ट डालते हैं तो आप अपने सिम कार्ड को अपने नाम से रजिस्टर करवा सकते हैं। अब मान के चले एक मेरा दोस्त है, उसका सिम कार्ड ना खो गया था, यानी कि उसका फोन ही चोरी हो गया था। उस कंडीशन में हुआ क्या, जब मैंने उसको बोला कि भाई एक काम कर, उसी number से एक ना डुप्लीकेट सिम निकाल ले, तुझे आसानी से मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों उसने मुझे बोला कि भाई ये सिम कार्ड जो है मेरे नाम से नहीं था, पता नहीं किसके नाम से मैंने सिम कार्ड लिया हुआ था। तो गाइज उस कंडीशन में होता क्या है ना, आप मान के चलो कि आपने कभी ना किसी के नाम से सिम कार्ड लिया है, आपको खुद ही नहीं पता कि जो सिम कार्ड आप चला रहे हो ना वो आपके नाम पर है ही नहीं, और फ्यूचर में कभी आपका फोन चोरी हो जाता है, खराब हो जाता है, या आपका सिम कार्ड ही कभी खो जाए या खराब हो जाए, तो उस कंडीशन में ना वही number आपको डुप्लीकेट नहीं मिल सकता है, बिकॉज कंपनी आपसे ना उसी नाम के डॉक्यूमेंट मांगती है जिस नाम से पहले सिम कार्ड रजिस्टर्ड है। और गाइज अगर आप पोर्ट करवाते हैं तो पोर्ट करवाने के बाद आप जो है अपनी आईडी प्रूफ आप वहां पर दे सकते हैं, भले ही सिम कार्ड किसी के नाम से भी रहा हो। और गाइज फ्यूचर में जब भी आपका सिम कार्ड कभी खोता है या फिर खराब होता है तो उस कंडीशन में फ्यूचर में आप डुप्लीकेट सिम कार्ड भी उससे निकाल सकते हैं। तो गाइज आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके यार जरूर बताना, और वीडियो को लाइक कर दिया करो, बिकॉज वीडियोस बनाने में बहुत ज्यादा मेहनत लगती है। और जितना हो सके यार वीडियो को ना शेयर कर दिया करो अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक में, ताकि यहाँ पर जो बाकी कंपनी है ना इनको समझ में आ जाना चाहिए कि भाई यहाँ पर जो है कस्टमर के साथ में धोखा करना कितना महंगा पड़ता है। तो ज्यादा से ज्यादा यार शेयर कर दो। तो चलिए गाइस जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ में।